Welcome to Swatistaan. मैं Swati Kanwat शेयर करने जा रही हूँ आप सभी के साथ Kadhai soya chaap की रेसिपी। इसको हम एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनाएंगे। Kadhai soya chaap काफ़ी रिच और क्रीमी होती है, तो इस वजह से हम इसको रेगुलर बेसिस पे तो नहीं बना सकते हैं, बट ओकेजनली आप इसको ज़रूर बनाएं। ओकेजन्स में मोस्टली हम मटर पनीर, छोले, दाल मखनी ऐसी चीज़ प्रेफर करते हैं, बट अब आप अपने मेन्यू में इसको भी ज़रूर ऐड करें। अब चलिए आइए शुरू करते हैं बनाना। Kadhai soya chaap बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए ये 200 से 250 ग्राम Soya Chaap. ये टोटल 6 Sticks थी जिनको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। ये एक कप प्याज और शिमला मिर्च आपको यहाँ पे लेनी है। इनको आपको इसी तरीके से डाइस्ड कट करना है और फिर इनको अलग-अलग कर देना है। बाकी मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च ली है जिनको मैंने बीच में से कट कर लिया है। तीन से चार चम्मच हंग Curd ली है। आप चाहें तो नॉर्मल दही भी ले सकते हैं। बस आपको इसको गाढ़ा करने के लिए जो चाय छानने वाली छन्नी होती है उसमें आपको दही को डालना है, जिसमें से एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और आपका हंग Curd बनकर तैयार हो जाएगा। हंग Curd से बस इसमें कोटिंग और अच्छी तरीके से होती है। यहाँ पे थोड़े से मसाले लेने हैं जिसमें मैंने आधा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच Garam Masala, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा ही चम्मच मैंने यहाँ पे भुना हुआ जीरा पाउडर लिया है। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और अब इन सभी चीज़ों को आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, जिससे इनमें जो कोटिंग है वो अच्छी तरीके से हो जाए सब में ही। अब इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इस पॉइंट में आपको इनको ऐसे ही रहने देना है कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। ऐसा करने से जो चाप में फ्लेवर्स हैं वो और अच्छी तरीके से आ जाएंगे, तो इसलिए यहाँ पे इसको थोड़ी देर के लिए रखना ज़रूरी है। अब आपको यहाँ पे कढ़ाई लेनी है, उसमें दो से तीन चम्मच मक्खन डाल के उसको मीडियम फ्लेम पे गरम कर लें। जब मक्खन मेल्ट होने लग जाए तो आपको यहाँ पे जो हमने मैरिनेट करी थी चाप, प्याज, Capsicum, हरी मिर्च, इन सबको डाल देना है एक साथ। और अब आपको यहाँ पे ना इसको कुक करना है लगभग तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ही, और इसको बीच-बीच में आपको चलाते रहना है। यहाँ पे ना इनको इस तरीके से कुक करना ज़रूरी है जिससे कि जो फ्लेवर्स हमने अभी डाले हैं, ये दही मसाले, ये चाप में अच्छी तरीके से सेट हो जाए और ये थोड़े सी सौते हो जाएगी, जिससे कि जो चाप है वो भी हमारी थोड़ी सी कुक हो जाएगी इस पॉइंट में। तो पहले तीन से चार मिनट के लिए आपको इनको कुक करना है मीडियम फ्लेम पे, और फिर आखिरी एक मिनट के लिए आपको इनको हाई फ्लेम पे कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कोटिंग इनमें अच्छे से सेट हो चुकी है और प्याज और Capsicum भी थोड़ी सौते हो गई हैं। तो ये करना यहाँ पे ज़रूरी था क्योंकि अभी हम ये जो चाप ग्रेवी में डालेंगे तो इसमें ये जो कोटिंग हमने करी है ये अलग नहीं होगी और चाप में भी एक अपना अलग फ्लेवर रहेगा।
अब आपको उसी सेम कढ़ाई में चार चम्मच तेल डालना है, उसको मीडियम फ्लेम पे गरम करना है। जब तेल गरम हो जाए तो आपको यहाँ पे ये दो सूखी लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा और दो चुटकी भर हींग डालनी है। फिर उसके कुछ सेकंड बाद ही आपको ये प्याज डालनी है। ये एक प्याज है, इसको मैंने रफली कट कर लिया था। और अब आपको इसको कुक करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। फ्लेम आपको यहाँ पे मीडियम ही रखनी है। इसी तरीके से बीच बीच में चलाते हुए इसको पकाएं। और जब ये इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो आपको यहाँ पे तीन टमाटर, दो हरी मिर्च, लगभग एक इंच अदरक और चार लहसुन की प्योरे बनानी है और इसी तरीके से डाल देना है। साथ में मसाले, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, ये थ्री फोर्थ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने डाला है, इससे कलर ज़्यादा अच्छा आता है और ये स्पाइसी नहीं होती है। आधा चम्मच Kasuri Methi इस तरीके से क्रश करके डाल दें। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और बस अब आपको इसको पाँच से छः मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे कुक करना है ढक के। ये मैं यहाँ पे तीन मिनट बाद ये चेक कर रही हूँ और इनको अच्छी तरीके से मिक्स करके फिर से ढक रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको इसको कुक करना है। बीच में एक दो बार चला लें जिससे कि ये जो मसाले हैं नीचे जले ना। और इसी तरीके से आपको थोड़ा सा आइडिया भी हो जाएगा कि आपके मसाले कितने कुक हो चुके हैं। तो लगभग पाँच से छः मिनट आपको यहाँ पे लगेंगे। अब जब ये मसाला अच्छी तरीके से भुन जाए तो इस पॉइंट में हमको डालना है पानी। पानी हमको यहाँ पे डालना है थ्री फोर्थ कप। और बस अब इसको अच्छी तरीके से उबाल आने देना है। यहाँ पे फ्लेम अभी हमको यहाँ पे मीडियम ही रखनी है। और एक मिनट बाद जब इसमें उबाल आ जाए तो हमने ये जो सौते करी थी चाप, प्याज, Capsicum, ये सब कुछ आपको डाल देना है इसी पॉइंट में और इसको मिक्स कर लें। अब मिक्स करने के बाद इस पॉइंट पे आपको ध्यान रखना है कि पानी अगर आपको एडजस्ट करना है इसकी कंसिस्टेंसी के लिए तो आप इसी पॉइंट में डाल दें, क्योंकि इससे अंदाज़ा हो जाएगा। अब जैसे मेरे को अभी ये थिक लग रही है तो मैं अभी ही थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ जिससे कि जो कंसिस्टेंसी है इसकी अभी ही एडजस्ट हो जाए। तो इसी तरीके से आपको थोड़ा सा बस इस पॉइंट में ध्यान रखना है कि ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है आपको अभी ही एडजस्ट करनी है। और फिर तीन से चार मिनट के लिए आपको इसको मीडियम फ्लेम पे ढक देना है। तीन से चार मिनट बाद आप इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लें और फिर इस पॉइंट में आपको फ्लेम को लो पे कर देना है और लो फ्लेम पे आपको इसको दो मिनट के लिए और ढकना है। और अब दो मिनट बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि ग्रेवी जो है वो ऑलमोस्ट कुक हो चुकी है। अब आपको इसकी कंसिस्टेंसी कैसे चेक करनी है ये मैं आपको एक तरीका बताती हूँ। आपको एक स्पून लेनी है, उसको आपको ग्रेवी में इस तरीके से डिप करना है, फिर एक फिंगर से लाइन बनाएं। अगर वो लाइन इसी तरीके से ही है तो मतलब आपकी ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है एकदम सही है। और फिर इस पॉइंट में आपको यहाँ पे ये Fresh Cream डालनी है। अगर आपके पास Fresh Cream नहीं है तो आप इसकी जगह मलाई भी डाल सकते हैं। लगभग दो से तीन चम्मच आपको यहाँ पे डालनी है।
और अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और अभी ही आपको यहाँ पे डालना है ये आधा चम्मच Garam Masala. और अब इनको मिक्स करने के बाद आपको फ्लेम को लो कर देना है और लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए और कुक करना है। क्रीम डालने के बाद हमको इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, तो बस दो मिनट के लिए ही आप इसको लो फ्लेम पे ढक दें। और अब दो मिनट बाद आप इसको फिर से मिक्स कर लें। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है अब एकदम परफेक्ट है, इसकी जो ग्रेवी है, क्योंकि ये रखने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी होगी। तो बस इसी पॉइंट में आप ये कटा हुआ हरा धनिया डाल दें और इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और अगर बाय चांस ये जो ग्रेवी है थिक हो जाती है बाद में रखने के बाद, तो आपको क्या करना है, बस थोड़ा सा पानी गर्म करना है और इसमें मिक्स कर देना है, तो वो कंसिस्टेंसी एडजस्ट हो जाएगी। बाकी अगर आप इतनी ग्रेवी रखेंगे तो आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब बस फ्लेम को बंद कर दें, हमारी Kadhai soya chaap तैयार है। चलिए इसको अच्छे से सर्व करते हैं। तो ये रही हमारी क्रीमी रिच Kadhai soya chaap, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो ये अब आप अपने घर में आराम से बना सकते हैं। अब मैं इसमें ऊपर से थोड़ी सी Fresh Cream और डाल रही हूँ और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया आप भी इसी तरीके से सर्व करते वक्त डाल सकते हैं ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा अच्छी लगे। ये एकदम इसका नेचुरल कलर है, हमने अलग से कोई और कलर नहीं डाला है, बस हमने कश्मीरी लाल मिर्च यूज़ करी है क्योंकि ये Kadhai soya chaap स्पाइसी नहीं होती है, इसके फ्लेवर्स काफ़ी बैलेंस्ड होते हैं। तो इसी तरीके से ही आपको फ्लेवर्स का मेन ध्यान रखना है। एकदम रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट कलर घर पे आ जाएगा। बाकी INGREDIENTS की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो ये है मेरी Kadhai soya chaap की रेसिपी। अगर आपको मेरी ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, आपको नई रेसिपी सीखने को मिली हो, तो मुझको कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसको जल्दी से कर लें और सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thanks for watching.